प्रनाम स्वामी जी मैं जूचना जार्खन से जी बेटा स्वामी जी मुझे पिछले 15 साल से थाराइड है और 125 mg के नीचे मैंने कभी थाराइड खाई नहीं 125 लो और उमर कितनी बेटा मेरी 27 साल है और कितने साल से थाराइड मैं जब 13 14 साल की थी तब इस बुडिया को थाराइड होगे बताओ और 120 mg तक खाती थी फिर पिछले एक साल से ये मेरे मम्मी पापा है ये अपनी आखे बंद करते और जो आप बोलते हो वो सिर्व वही मानते और वो मुझे डेली सुबर पांच बजे उठाते थे कि स्वामी रामदेव बोल रहे है तुम्हें वो मानना है पिछले एक साल से उज्जाई और सारे अनुलोम बिलोम सब किया और थाइरोग्रिक खाया लास्ट ऑक्टूपर में मेरी थाइरोइड की काउंट 15 थी इस मार् और और दवा दवा अभी थाइरोनॉर्म स्वामी जी जब मैंने टेस्ट कराया तो मैं डॉक्टर के पास गई नहीं क्योंकि मुझे पता था 125 के बाद 100 mg बोल देंगे बट वो बंद नहीं करेंगे तो मैं वेड करी थी कि मैं पहले यहां आओं दिखाओं और मुझे आसिड धिने कोई अंस्वामी सन्यासी, उनकी बहन आई, 10-15 दिने पहले मिली, उसकी आँख यूँ बाहर निकल रही, मैंने का बेबे ये क्या हो रखा, बोले थायराइड, बोले अब थारे पास आई हूँ, मैंने का अब क्यों आई है, पहले से नहीं बे रहा था, सारी आँख फुड़ा के आई है, थायराइड की दवा खाते खाते, आँख यूँ दिये की तरह, डीबले की तरह, बोले ने गाउं की भासा में, दिये की तरह बाहर निकल गई, हाट की उपर भी असर आगया, चक्कर आते हैं, अब आप ठीक कर दो, मन का पूरा बिगाड़ खाता करके आई, पहले ही क्यों नहीं आई, पहले मैं मानती नहीं थी, क्यों बोलते रहें बाबा, बाबा, उनका मजा को डाओ और अपने आप दुख पाओं है, चलो इस गुड़िया के लिए जोरदार ताली बजाओ, और उसने माबाप की बात मानी, कि बेटा, भारत का कोई सन्याशी, को योगी बोल रहा है, हमारे बले के लिए बोल रहा है, उसको तो थारेड नहीं है, अपने लिए बोल रहा है, मल लो, तो क्या पढ़ाई कर रहे हैं बेटा, मैं तो अभी जॉब कर रही हूँ जॉब कर रही हूँ अब चलो अब कुछ नहीं होगा बैटा बस योग मत छोड़ना जिन्दिगी बिल्कुल बिल्कुल अब यहां से बहुत सीख के जा रही हूँ और स्वामी जी मेरे पापा को भी डाइबिटीज डिटेक्ट हुआ था दो 18 साल से कोई दवाई ने लिए है सर हम कोरोना भी पोजेटिव थे 20 जाल में लेकिन सर आप सिर्फ स्वामी जी आपकी बात एक मैंने क्लीप देखी थी कि बॉड़ी के रिक्वाइर्मेंट को कम कर दो बॉड़ी जो मांगता है उसको कम कर दो हम हमारा ऑक्सिजन नेवेल 78-72 तू बारा दिन तक रहा लेकिन आपका क्लीप देखे सिर्फ आपको याद करते थे और फिर अपने आपको आपके सामने खरा किया है अलोपैथी के 18 साल से दवाई ने लिए है और योग से कंट्रोल है कोई दवाई ने लेते हैं और धर्म पत्नी पूरा परिवार ऐसा होना चाहिए कि वह अब हमारे घर में इस अलोपैथी का के दर्वाजे बंद अलोपैथी के दर्वाजे बंद स्वामी जी मम्मी को आपसे बात करने में बहुत ड़ लग रहा है डरो मत क्या-क्या था इनको अर्थराइटिस था और ऐसे हाथों में जिसे मेरी नानी को भी था प् आहे बाबा से का बात करोगे, तेलो, अब तेरी मामी का वर दर्द कैसा है? बहुत, बहुत, बहुत बहुत थिक है, यह दर्द जेनिटिक था महां से आगा तो और वजन, वजन कम है, 57 इरद वजन कम है, यहाँ और कम हो जाता है, जिनका ठोड़ा सा बड़ा हुआ, अब यह पित कफ बाबा जी पहले मुठी नहीं बांद पाते थे मुठी नहीं बांद पाते थे यह से बुरी आलत हो भी अब ठीक है तो जोर्दार परी तालिब अजा दब इस पूरे परिवार के लिए हां झालत हो जब भी आलत हो जोर्दार परिवार के लिए हां